So hello guys, welcome back to my channel Vikram Adhikari. So आज की जो वीडियो है वो रहेगी कि जो हमारी WRV है वो एवरेज और माइलेज कितना देती है। सो आज ही सुबह हमने जो है इसका टैंक फुल करवाया था और टैंक फुल करवा के जो है हम अपने विलेज गए थे। तो विलेज अप्रॉक्स हमारे घर से अराउंड 35 किलोमीटर्स पड़ता है और जो पेट्रोल पंप है जहाँ से हम डलवाते हैं वो हमारे घर से 6 किलोमीटर्स पड़ता है। तो टोटल जो हमारी कार अभी तक जो चल चुकी है वो एक सेकेंड दिखाता हूँ मैं आपको। तो अप्रॉक्स 75.8 किलोमीटर्स चल चुकी है और टोटल हमारा यहाँ से जो है 35 किलोमीटर्स पड़ता है, जिसमें से 10 किलोमीटर्स इन सिटी होता है और बाकी जो है आपका 25 किलोमीटर्स मान लीजिए। थोड़ा हमारा जो नहर के साइड साइड रोड है, जो लोग मेरठ से हो गए उन्हें पता होगा कि सरधना से आगे, सरधना जब जाते हैं तो नहर की पटरी पटरी जाते हैं, एक रोड है। तो क्रूज़ कंट्रोल पे 60 किलोमीटर पर आवर जैसे हमारी नॉर्मल ड्राइविंग है वैसी ही रही है, कोई स्पेशल नहीं रहेगी अब की बार ऐसा करना है। मेरा कोई ऐसे आइडिया था नहीं कि वीडियो बनाऊँ इस पर, पर हाईवे पे एक तरीके से हाईवे भी नहीं, लोकल प्लस जो आपका इसका कह सकते हैं हाईवे टाइप कि क्या एवरेज निकलता है वो देखते हैं। तो आज सुबह ही जब हमने इसमें डीजल डलवाया है तो जैसे कि आप देख सकते हैं 24 तारीख है आज, 24 अगस्त, 20,770 किलोमीटर्स, 24.4 की शो कर रहा था और 21.45 की। और अगर मैं आपको अभी रीडिंग दिखाऊं तो 20,846। तो आज ही डलवाया है, तो देखते हैं कि कितना एवरेज देती है कार। अप्रॉक्स जो है ये मान लीजिए 75 किलोमीटर चली है तो 70 किलोमीटर, तो अप्रॉक्स 25 टू 30 किलोमीटर्स ये गाड़ी जो है लोकल में चली है और ये विदाउट AC है। और 30 और ये मान लीजिए लगभग अब हम जाएंगे 6 किलोमीटर तो 80, 30, 50 किलोमीटर जो है ये अप्रॉक्स ऐसे मान लीजिए कि थोड़ा हाईवे टाइप रोड पे चली है। हाईवे तो नहीं कह सकते, उसमें आपके जो है गांव का रोड है तो कभी ट्रैक्टर ऐसा थोड़ा बहुत ट्रैफिक तो रहता ही है। सो जो पेट्रोल पंप है वहाँ पे मैं पहुँच चुका हूँ। तो ये गंगानगर में जो है HP का रजपुरा, रजबन है पता नहीं रजपुरा है, आपका IMT से इधर जब मवाने की तरफ जाते हैं तो ये पड़ता है। तो हम रेगुलर इसी से ही डलवाते हैं। तो जो हमारी रीडिंग है वो हो चुकी है 81.6। 81.6 में से आप मान लीजिए 30 किलोमीटर्स ये लोकल में चली है और 50 किलोमीटर्स ये हाईवे पे चली है। तो अब हम जो है अपनी डायरी पे जो है इसकी रीडिंग्स लिख लेते हैं।
और जो नेक्स्ट वीडियो मेरी रहेगी वो ये रहेगी कि ये परसेंटेज एरर कितना रहता है जब AC और विदाउट AC में जो इसका शो करता है। जैसे अभी शो कर रहा है 33 का, तो रियल में अभी वो तो पता चल जाएगा कितना है, और AC और विदाउट AC कितना रहेगा इसका एवरेज वो मैं देखता हूँ। तो अभी जो है मैं इसमें रीडिंग लिख देता हूँ, क्या बोलते हैं, आज डेट है 24/8 और कार की रीडिंग है 2852, 2852। तो अब जो है जब मैंने वहाँ पे मतलब जब डीजल डलवाया तो टैंक फुल उन्होंने करा। टैंक फुल करते के संग जब उन्होंने जो उसका पंप है उसके अपने पोजीशन पे रखा और मैं मतलब रिकॉर्डिंग कर ही रहा था, तो मैंने देखा कि उसमें जो है ऊपर आ गया था, पर जैसे ही उन्होंने पंप तक रखा उतने में 1-2 सेकेंड में हल्का सा डाउन हो गया। तो मैंने कहा कि आप जो है दोबारा भरिए इसमें कि अभी और आ सकता है। मेरे को लगा अभी एयर लिया है तो और आ जाएगा होगा। तो फिर उन्होंने कहा कि भरूँ, तो मैंने कहा हाँ, पहले मैंने कहा कि रुक जाइए, पहले मैं देख लेता हूँ कितने का हुआ है। तो 230 रुपीज़ का हुआ था उस समय। मैंने कहा अभी मैं जो है लीटर्स नहीं देखता हूँ कितना है, मैं पैसों कितने रुपीज़ होंगे उस हिसाब से लीटर्स का निकाल लूँगा। तो उन्होंने दोबारा जो है करा तो वो 0-0 हो जाता है, तो उन्होंने दोबारा भरा तो 10 रुपये का और आया था, 10 रुपये का आके वो ऊपर तक हो गया। इतने में जो है पीछे से एक और कार आ गई थी और फिर जो है मेरे को पेमेंट भी करना था, मैं रुक के उधर ही उसे जल्दी में हो गया क्या, इसलिए मैंने जो है कार साइड में लगा के पेमेंट वेमेंट करी पेटीएम से। मैं आपको दिखा दूंगा, कहीं लोग कहें कि 240 से ज़्यादा का आया हो, तो 240 का आया था, मैंने पेमेंट करी। और जो 240 के हिसाब से फिर मैंने जो है डायरी में नोट करा तो 240 रुपीज़ का आया। उसे मैं अगर मैं डिवाइड कर दूँ जिस रेट से है जो कि 73.58 चल रहा है यहाँ पे, तो वो आता है 3.26 लीटर्स। तो 3.26 लीटर्स डला और जो कार चली वो मैं दिखा देता हूँ। कार की जब हमने अभी डलवाई वो उस पर रीडिंग थी 20852 किलोमीटर और जो पिछली रीडिंग थी वो थी 20770।
तो अगर मैं 20852 में से माइनस करता हूँ 20770, जो कि ये 82 किलोमीटर्स टोटल हमारी कार चली, और 82 किलोमीटर्स ये विदाउट AC चली है। और इसमें से अप्रॉक्स 30 किलोमीटर्स कार जो है लोकल चली है, 30 किलोमीटर्स लोकल एंड 50 किलोमीटर्स ये एक तरीके से हाईवे कह लीजिए, या फिर आपका मतलब कि हाईवे वो होता है जहाँ पे आपका ट्रैफिक नहीं होता। इधर ट्रैफिक भी होता है क्योंकि गांव की मतलब गांव जा रहे हैं तो गांव में ऐसा नहीं हो सकता कि ट्रैक्टर वैक्टर झोटा भूखी ना हो। पर जो लोग मेरठ से हैं उन्हें पता होगा कि सरदना जो है एक क्या बोलते हैं नहर की पटरी वाली रोड होती है, उस पर इतना नहीं होता। तो उस पर हमने 60 किलोमीटर्स पे जो है क्रूज़ कंट्रोल पे हम नॉर्मली जैसे हम चलाते हैं, मतलब नॉर्मली जो हमारी ड्राइविंग स्टाइल है, मैं ही चलाता हूँ अभी, जब से मैं आया हूँ अभी तो मैं ही चला रहा हूँ, बाबा नहीं चला रहे जब भी गाँव जाते हैं। तो नॉर्मली मैं क्या करता हूँ, वो कहते हैं कि 60 पे ही बेस्ट एवरेज आता है। वो बहुत टाइम से मतलब ये चीज़ ऑब्जर्व कर रहे होंगे, उन्होंने 80 पे भी करा होगा क्रूज़ कंट्रोल लगा के, पर उन्होंने कहा जो आता है अच्छा एवरेज वो 60 पे ही। तो मैं हमेशा जो है 6th gear लगा के 60 पे क्रूज़ कंट्रोल लगा देता हूँ। और बीच बीच में जैसे कुछ आ जाता है तो रोक के फिर मतलब कैंसिल करके फिर अपना नॉर्मली जैसे है वो चलाता हूँ। तो 60 पे चलाई और 50 किलोमीटर्स वहाँ पे और 30 किलोमीटर्स उस पर, तो लोकल प्लस आप कह सकते हैं 60% हाईवे है और 40% आपका कह लीजिए 60 क्या 65% आप कह लीजिए हाईवे है एंड आपका 35% लोकल है। तो उस हिसाब से विदाउट AC में कार ने जो है कितना एवरेज दिया है वो दिखाता हूँ। 82 किलोमीटर तो टोटल चली है और जो लीटर्स कितने लीटर्स डले हैं वो डला है 3.26 लीटर्स का डीजल डला है। तो अगर मैं 82 को डिवाइड करता हूँ 3.26 से तो 25.15 का एवरेज आया है कार का, जो कि मैं समझता हूँ कि काफ़ी अच्छा एवरेज है। जबकि अगर ये कार और ज़्यादा चलती ये डिक्रीज़ होएगा, क्योंकि ये अभी बिल्कुल हमने आज सुबह ही डलवाया था, सुबह अप्रॉक्स हमने डलवाया था 8:30 के अराउंड डलाया था। हम गए और आए, फिर मेरे को कुछ काम पड़ गया इधर ही कॉलेज की तरफ, तो मैंने सोचा मैं टेस्ट कर लेता हूँ। ये बड़ी रॉ वीडियो बना रहा हूँ, पहले मेरा मन नहीं था बनाने का, पर मैंने सोचा बहुत लोगों की मैं देखता रहता हूँ कि हमारे MID में तो इतना शो करता है तो इतना तो दे ही रही होगी। तो जो मैं आपको बताता हूँ कि MID में कितना शो हो रहा था, वो शो हो रहा था 33 किलोमीटर्स पर लीटर का एवरेज। अगर आप हम जो है इधर एक साइड में जो है एवरेज जो एक्चुअल आया है वो लिखते हैं और एक साइड में जो डिस्प्ले हो रहा है वो लिखते हैं। तो इस हिसाब से तो मैं बहुत खुश हूँ कि 33 का आया है, पर लोगों को पता नहीं कि उनके एक्चुअली कार कितना एवरेज दे रही है। मैंने एक DDS channel है जो कि मतलब वो बड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो डालते हैं, जो उनका ओनर्स का रिव्यू रहता है उनके। मैं अभी रिसेंटली एक XUV 300 के ओनर आए थे, उन्होंने कहा मैंने एक बार देखा था बिल्कुल एग्जैक्ट मैच कर रहा था। तो एक बार की अब मैं बात बताता हूँ कि ऊपर कुछ रीडिंग्स हैं बीच में ऐसी जिसमें जब कार ने जो है जैसे कि 21.2 शो करा और 20.46 का दिया। कभी कभी तो आपका एरर बहुत कम रहेगा, वो डिपेंड करता है कभी कभी, क्योंकि ये एक मशीन है, मशीनरी चीज़ में एरर रहती है। उन्होंने कहा बस एक ही बार चेक करा और मेरा इतना जो है एग्जैक्ट दिखाती है, XUV 300 औरों की गाड़ियों की तरह नहीं है। भाई साहब इलेक्ट्रॉनिकल चीज़ है, इसमें एरर रहेगी। कोई सी भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें कुछ परसेंट एरर ना हो, 0.1%, 0.01% एरर हर चीज़ में रहती है। 100% प्रिसीजन किसी चीज़ का नहीं होता। इवन जो हमारी जो क्या बोलते हैं एक लॉ है जिसमें कभी भी कोई भी इंजन जो है 100% जो है आउटपुट नहीं देता। 100% करेक्ट कोई भी चीज़ नहीं होती। 33 से और 25 का एवरेज आया है, लगभग 8 का डिफरेंस है। और लोग कहते हैं कि हमारी ने तो इतना दिया इतना दिया। ये चीज़ सबसे बेस्ट होती है एवरेज बताने की। ये जो हवाबाजी होती है ना कि हवा में एक तुक्का मार दे कि हाँ एक बार बीच में देख लिया इतना दे रही है, बीच में देख लिया उतना दे रही है। हमारी ने शो तक 35 36 तक भी करा है, पर कभी हमने उस पर भरोसा नहीं करा। तो ये मत सोचे कि आपकी गाड़ी अगर 12 दे रही है तो इतना। और हाँ एक चीज़ और, अब मैं जो नेक्स्ट वीडियो वो बनाऊंगा कि AC और without AC कितना जो है इसका परसेंटेज एरर रहता है, क्योंकि मैंने देखा है कभी कभी विद AC में ज़्यादा डिफरेंस रहता है, नॉन AC में कम रहता है। अब ये बाय चांस जो है इसमें तो 8 का डिफरेंस आया है लोकल में, ये तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस आया है, पर हमारा जो है अभी तक 4 का डिफरेंस चल रहा था। तो मैं अब इसका परसेंटेज एरर निकालूंगा, वो नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको कितना रहता है। पर ये तो मैंने इसलिए रॉ वीडियो बनाई, मैंने देखूँ कि क्या आता है एवरेज। जैसे अगर हम 65% हाईवे पे भी चल रहे हैं, ऐसे 60 किलोमीटर अगर क्रूज़ कंट्रोल पे लगा के चल रहे हैं तो कितना एवरेज देती है। वैसे नॉर्मली अगर आप वैसे वाले हाईवे पे जाते हैं तो 80 से बिलो नहीं चलेगी गाड़ी, और इस गाड़ी ने अभी तक हमें 17 बिलो एवरेज AC में लोकल के साथ अभी तक नहीं दिया है। तो ये जो कार का जो एक प्लस पॉइंट मुझे लगा वो है इसके पावर के साथ साथ इसकी माइलेज भी बहुत अच्छी है। बेशक इसका जो है MID में बहुत डिफरेंस आता है, पर इसका नो डाउट कोई सी भी कार इतना एवरेज नहीं देती होगी, इतना मैं मतलब मेरे को लगता है कि इतना तो और कोई कार नहीं देती होगी, जितना क्लेम करते हैं उससे ज़्यादा तो ये दे चुकी है, 26 भी दे चुकी है ये। और पर जिस हिसाब से लोगों का मतलब एक रॉन्ग उन्होंने दिमाग में रख रखा है कि जितना वो MID में शो कर रही है उतना है, वो चीज़ आप क्यों वीडियो में आप जो है जो एक्यूरेट चीज़ है जो करेक्ट आपने कर रखी है वो बोलिए।
ये चीज़ कभी भी झूठ नहीं बोलती। आपने सुना भी होगा कि अगर आप लिख के पढ़ते हो वो कभी भी आप नहीं भूलते, और जो आप ऐसे ही पढ़ के जो रट्टू तोता होते हैं वो तो वैसे कर लेते हैं, पर जो हम जैसे थे हम तो लिख के याद करते थे, वो चीज़ हमें ज़रूर याद रहती थी। मैथ्स में लिख के करके सम्स जो है तब प्रैक्टिस होती थी। तो वही चीज़ है, अगर आप लिख के करोगे तो वो चीज़ कभी भी गलत नहीं हो सकती और ये कभी भी गलत नहीं बोलती। ये चीज़ हमारी, हम जब से हमारे पे जो भी कार है हमारे पे उस कार की डिटेल है, कितना एवरेज देती है। और ये बेस्ट है लॉग बुक रखना, क्योंकि आपको आपकी कार की कंडीशन पता होती है कि कहाँ वो ख़राब है कहाँ नहीं। अगर बीच में जैसे हमने दिल्ली गए, दिल्ली में हमने एक स्पेसिफिक पेट्रोल पंप से डलवाया और वहाँ से आके हमने देखा कि मतलब हमारी कार नॉर्मली इतना देती है कंडीशन में, इतना दे देगी, क्योंकि दिल्ली का इतना फ्यूल, कुछ कुछ पेट्रोल पंप्स का मतलब हमें क्या पता कौन सा सही है कौन सा गलत, तो हमें पता चल जाता अगर एवरेज बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा डाउन गया है तो मतलब वो पेट्रोल पंप सही नहीं है। क्या लोगों क्या पता कि कितना दे रही है। अब भाई साहब आप अगर हम उस पेट्रोल पंप से इतने सालों से क्यों डलवा रहे हैं, क्योंकि हमने देखा है हमारे आसपास के भी पेट्रोल पंप है हमने डलवाया, वहाँ का बहुत ही ज़्यादा एडल्ट्रेटेड होता है कार का। एक बार हमने बीच में जो है कहीं और से डलवाया था, रैपिड जो कहते हैं ना कि जो आपका 4-5 किलोमीटर जो नॉर्मल जो उसका एवरेज चल रहा है, जैसे 22 का चल रहा है, 22 21 22 21 चल रहा है, और एकदम से गाड़ी ने 18 दिया, वही कंडीशन है, मतलब कोई चेंज नहीं हुआ, बस डीजल चेंज हुआ, तो आपको तुरंत पता चल जाता है एवरेज से कि आपकी गाड़ी। लोगों को क्या रहता है 12 का दे दिया, हाँ सही है सही है, भैया ऐसे कैलकुलेट करना चाहिए। सो अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। और हम 1000 सब्सक्राइबर्स के बहुत ही पास हैं, तो जो कोई भी नया व्यूअर हो सब्सक्राइब करे, बेल आइकन को दबाए, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिले। And thank you for watching this video.